So hello aspirants, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे एंड उससे भी ज़्यादा अच्छी आपकी नीट प्रिपरेशन होने वाली है। तो जैसा कि हमने लास्ट क्लास में अल्फा और बीटा क्षय के बारे में पढ़ा था, तो आज हम थोड़ा सा गामा क्षय के बारे में भी पढ़ने वाले हैं। गामा क्षय में क्या होता है, जो परमाणु क्रमांक है वो चेंज नहीं होता, नो चेंज रहता है, और जो द्रव्यमान संख्या है वो भी ए टू ए ही रहती है, चेंज नहीं होती। तो इसमें होता क्या है, इसमें एक प्रोटॉन मुक्त होता है, प्रोटॉन इमिट होते हैं, अर्थात हायर एनर्जी लेवल से ये कम एनर्जी लेवल में आते हैं, जो ग्राउंड स्टेट में आते हैं, एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आते हैं, और इसी को हम बोलते हैं गामा क्षय। तो गामा क्षय के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पहले गामा क्षय के बारे में सबसे पहले हम पढ़ेंगे। गामा क्षय क्या होता है, हमने माना कि एक बी स्टार, यहाँ स्टार क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये फोटोन उत्सर्जित करेगा, ये ग्राउंड स्टेट में जाएगा, ये एक्साइटेड स्टेट में, स्टार यही दर्शा रहा है कि एक्साइटेड स्टेट में और एक ग्राउंड स्टेट में जाएगा। यहाँ इसके परमाणु क्रमांक क्षय के बाद में भी Z to Z ही रहेगा, सेम ही रहेगा, द्रव्यमान संख्या A है तो ये A ही रहेगी, पर इसमें से फोटोन निकलेंगे। फोटोन क्या होता है, फोटोन हम लिख लेते हैं, फोटोन होते हैं एनर्जी के क्वांटा, एनर्जी के पैकेट्स होते हैं फोटोन्स। लिख लेते हैं हम साइड में, फोटोन एनर्जी, एनर्जी के पैकेट्स या एनर्जी का क्वांटा होता है। ठीक है, फोटॉन्स क्या होता है, एनर्जी के पैकेट्स होते हैं। ये हमने अच्छे से पढ़ा है कि जो एक्साइटेड स्टेट में जो भी नाभिक है उसे ग्राउंड स्टेट में आने के लिए फोटॉन्स उत्सर्जित करने होते हैं, और इसी को हम गामा क्षय बोल रहे हैं। इसके बाद में हम कुछ क्वेश्चन और न्यूमेरिकल्स करेंगे इनसे रिलेटेड। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है। यहाँ X N alpha three L I seven है, तो एक्स क्या होगा ये हमें ज्ञात करना है। तो ये जो एक्स एन अल्फा है ये एक रिप्रेजेंटेशन है, ये प्रदर्शित करने का एक तरीका है किसी रिएक्शन को। तो वो रिएक्शन हम यहाँ लिख देते हैं कि जो एक्स एन अल्फा है इसका अर्थ होता है कि जो एन है, एन की हम क्या करेंगे, एन की हम बमबारी करवाएंगे किस पर, एक्स पर। जो एन है, एन की बौछार करवाएंगे हम एक्स पर, तो हमें अल्फा मिलेगा। अल्फा क्या है, अल्फा है हीलियम का नाभिक, हीलियम का नाभिक टू एच ई फोर मिलेगा, और साथ ही में थ्री एल आई सेवन भी हमें मिलने वाला है। थ्री एल आई सेवन जो नया नाभिक बना है वो है। तो हम यहाँ लिख लेते हैं रिएक्शन किस प्रकार से होगी।
कि जो x है इस पर हम बमबारी करवाएंगे किसकी, N की, तब हमें क्या मिलेगा, three L I seven and two H E four हमें मिलने वाला है। अब हमें यहाँ पे ये ज्ञात करना है कि ये जो x है ये x क्या होगा, यहाँ पे इन चारों ऑप्शन में से ये x क्या होगा वो हमें ज्ञात करना है। अब ये x हमें ज्ञात करना है तो हमें परमाणु क्रमांक ज्ञात करना होगा, द्रव्यमान संख्या। अब दोनों में से अगर एक भी फाइंड कर लोगे तो आपको इन चारों में से एक ऑप्शन तो पक्का मिल जाएगा और करेक्ट ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे सबसे पहले लेट कर लेते हैं, इसकी द्रव्यमान संख्या A है, परमाणु क्रमांक इसका Z है। अब हम इसकी द्रव्यमान संख्या निकालने के लिए इन सभी को ऐड कर लेंगे, A plus one equal to seven plus four, seven plus four eleven हो जाएगा और A plus one. अब A को हम इस साइड रखेंगे, वन को हम राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा A equal to ten. तो जो दस द्रव्यमान संख्या वाला जो भी आपको यहाँ नाभिक दिख रहा है, दस किसकी द्रव्यमान संख्या है, थ्री बी टेन की, तो ये ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। कई बार ऐसा होता है कि द्रव्यमान संख्या सारे ऑप्शंस में सेम दे देते हैं, तो द्रव्यमान संख्या अगर आप, अगर आपको सारे ऑप्शंस में सेम दे रखी है तो आप परमाणु क्रमांक निकाल देते। तो हम क्या करेंगे, मैं यहाँ आपको सारे जो परमाणु क्रमांक है वो भी मैं आपको निकाल के बता देती हूँ, जिससे आगे के क्वेश्चंस में हम समझ जाएं कि या तो हमें परमाणु क्रमांक ही निकालने हैं या हमें द्रव्यमान संख्या ही निकालनी है। एक क्वेश्चन में मैं आपको समझा देती हूँ, बाकी अदर्स में आप खुद कर लेंगे। तो यहाँ पे इसकी द्रव, एक्स की द्रव्यमान संख्या ए थी और परमाणु क्रमांक Z था, तो Z plus जो न्यूट्रॉन है, हम जानते हैं कि ये परमाणु क्रमांक में भाग नहीं लेता, तो जीरो इसका परमाणु क्रमांक होगा, तो जीरो यहाँ लिख लेते हैं। जीरो के बाद इक्वल में हम लिखेंगे जो लिथियम है इसका परमाणु क्रमांक थ्री है और हीलियम के लिए दो है, तो z इक्वल टू क्या आएगा, फाइव। तो फाइव बी टेन हमारा करेक्ट आंसर है। इतना क्लियर हुआ। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ड्यूट्रॉन या ड्यूटेरियम। हम जानते हैं ड्यूट्रॉन ड्यूटेरियम वन एच टू होता है, या तो हम इसको ड्यूट्रॉन बोलेंगे या ड्यूटेरियम बोलेंगे, और दोनों का मतलब ही होता है वन एच टू, जो कि हाइड्रोजन का समस्थानिक है। तथा अल्फा कण, अल्फा कण क्या होता है, टू एच ई फोर के लिए बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन बी बार हमें दे रखी है, एक्स वन तथा एक्स टू है। जो ड्यूट्रॉन है उसके लिए बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन हमें क्या एक्स वन दे रखी है, और जो टू एच ई फोर है उसके लिए हमें एक्स टू दे रखी है। ये बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन है। तब उत्सर्जित या मुक्त क्यू वैल्यू ज्ञात कीजिए। अब क्यू वैल्यू हम कैसे ज्ञात करते हैं, जो प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी है उसे हम रिएक्टेंट की बाइंडिंग एनर्जी से सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो हमें क्यू वैल्यू मिल जाएगी। <clears throat> ये ज्ञात करेंगे हम।
पहले हम आंसर लिख लेते हैं कि हमें जो पहले दे रखा है वो हम लिख लेते हैं। बी बार की वैल्यू दे रखी है किसके लिए, हीलियम के लिए और वन एच टू ड्यूट्रॉन के लिए। तो पहले हम लिख लेते हैं B bar for one H two deuteron के लिए क्या दे रखा है हमें, एक्स वन। इसके बाद में हम इसकी बाइंडिंग एनर्जी फाइंड कर लेते हैं। हम जानते हैं बी बार क्या होता है, बी ई अपॉन ए होता है। तो हम बी ई फाइंड करेंगे जो होगा बी बार इंटू ए। अब बी बार की वैल्यू वन एच टू के लिए कितनी है, एक्स वन है इंटू वन एच टू, अर्थात इसकी द्रव्यमान संख्या दो है, तो टू एक्स वन ये क्या हो जाएगी, binding energy for one H two. इतना क्लियर हुआ। अब ये तो है एक ड्यूट्रॉन या एक ड्यूटीरियम के लिए बाइंडिंग एनर्जी, बट हमें दो दे रखे हैं। देखिए रिएक्शन में हमें दो ड्यूट्रॉन दे रखे हैं, तो हम इसे टू से इंटू कर लेंगे। टू से हम इसको इंटू करेंगे, two x one into two करेंगे तो ये होगा फोर एक्स वन। इतना क्लियर हुआ। इसके बाद में हम बी ई फाइंड करेंगे किसके लिए, हीलियम के लिए, टू एच ई फोर के लिए। तब हम क्या करेंगे, बी बार इंटू ए। अब जो हीलियम है उसके लिए बी बार की वैल्यू क्या है, एक्स टू इंटू हीलियम के लिए ए की वैल्यू कितनी है, फोर, तो ये हो जाएगा फोर एक्स टू। अब हम क्यू वैल्यू फाइंड करेंगे। क्यू वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है, Q equal to binding energy of the product minus binding energy of the reactant. यहाँ हमें प्रोडक्ट क्या दे रखा है, प्रोडक्ट हमारा है हीलियम और रिएक्टेंट हमारा क्या है, ड्यूट्रॉन या ड्यूटीरियम। तो यहाँ हम लिख लेते हैं Q equal to binding energy of helium minus binding energy of deuteron. तो ये क्या थी हमारे पास, फोर एक्स टू माइनस ये क्या थी, फोर एक्स वन। यहाँ से फोर कॉमन ले लेंगे, four x two minus x one आ जाएगा, जो कि क्या है हमारी क्यू वैल्यू। तो क्यू वैल्यू हमें मिल गई जो कि है four x two minus x one, और ये हमारा कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। तो बी हमारा करेक्ट ऑप्शन है। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दे रखा है कि एक ड्यूट्रॉन की बमबारी या बौछार हम एट ऑक्सीजन सिक्सटीन नाभिक पर करते हैं तो अल्फा कण मुक्त होंगे, तब उत्पाद नाभिक हमें ज्ञात करना है। अब यहाँ पे हमें क्या दे रखा है कि जब एक ड्यूट्रॉन है वन एच टू है, इसकी हम बमबारी बौछार करवाएंगे किसके ऊपर, एट ओ सिक्सटीन के ऊपर, एट ओ सिक्सटीन के ऊपर, तब हमें क्या प्राप्त होगा, एक तो अल्फा कण, हीलियम का नाभिक ही होता है, अल्फा कण हीलियम का नाभिक, तो two H E four, two H E four मिल रहा है और साथ में एक नाभिक मिलेगा। तो ये जो नाभिक है ये कौन सा है, हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से देखना है कि ये नाभिक कौन सा होगा। सेम क्वेश्चन हमने पहले भी किया है, सारी द्रव्यमान संख्याओं को जोड़ लेंगे और इसका आंसर हमें मिल जाएगा। तो क्या करेंगे हम यहाँ पे, जो द्रव्यमान संख्या है उन्हें जोड़ लेते हैं, two plus sixteen equal to four plus A. अब यहाँ पे ये कितना होगा, एटीन और फोर प्लस ए। अब हम ए को इस साइड लिख लेते हैं, एटीन माइनस फोर करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टीन। तो ए की वैल्यू हमें फोर्टीन मिल गई और जो कि हमारा ऑप्शन है डी में। बाकी सारे ऑप्शंस में आप देख सकते हैं, एक में थर्टीन है, एक में टेन है, एक में नाइन है, अर्थात जो फोर्टीन वाला ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है नाभिकीय क्षय दिया गया है। ये हमें नाभिकीय क्षय दिए गए हैं। नाभिकीय क्षय कोई सा भी हो सकता है, अल्फा बीटा गामा कोई भी दे सकते हैं। तो हमें फाइंड करना है क्रम से कि कहाँ अल्फा हो रहा है, कहाँ बीटा और कहाँ गामा हो रहा है। उसके लिए हम एक एक करके लिखेंगे। पहले हम लिख लेते हैं जो Z x A है वो Z plus one Y A में चेंज हो रहा है। तो यहाँ हम देखेंगे कि कौन सा क्षय हो रहा है। अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि Z Z plus one में हो रखा है और जब हम बीटा माइनस क्षय करते हैं तो परमाणु क्रमांक प्लस वन हो जाता है, एक से बढ़ जाता है, तो यहाँ पे बीटा माइनस क्षय होगा। और बीटा माइनस क्षय में हम एक बात और जानते हैं कि द्रव्यमान संख्या सेम रहती है। जो बीटा प्लस और माइनस दोनों ही क्षय में द्रव्यमान संख्या सेम रहेगी, पर परमाणु क्रमांक है वो चेंज हो जाएंगे। बीटा माइनस में एक परमाणु क्रमांक बढ़ जाता है और बीटा प्लस क्षय में एक परमाणु क्रमांक कम हो जाता है, माइनस वन हो जाता है। तो यहाँ हम लिख लेते हैं कि बीटा माइनस क्षय में द्रव्यमान संख्या ए से हम लिख लेते हैं। अब हम स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं, ए द्रव्यमान संख्या है, जेड परमाणु क्रमांक है, तो मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ कि ए है, ए यहाँ पे नो चेंज, ए चेंज नहीं होने वाला है, ए सेम ही रहेगा। इसके बाद में जो परमाणु क्रमांक है वो प्लस वन हो रहा है, प्लस वन जब भी होगा परमाणु क्रमांक तो वो बीटा माइनस क्षय होगा, अर्थात ये जो हमारा पहला क्षय है ये होगा बीटा क्षय, और बीटा भी कौन सा, बीटा माइनस क्षय होगा। बट हमें ऑप्शंस में सिर्फ बीटा क्षय दे रखा है, तो बीटा क्षय का मतलब बीटा माइनस क्षय होगा यहाँ पे। इसके बाद में जो नेक्स्ट हम देख रहे हैं, जो नेक्स्ट क्षय हमें दे रखा है वहां पे Z plus one Y A से क्या बन रहा है, Z minus one बी स्टार और ए माइनस फोर, अर्थात ये एक्साइटेड स्टेट में चला गया। अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि जो परमाणु क्रमांक Z plus one से Z minus one में चला गया, अर्थात दो की कमी हुई है। और दो की कमी परमाणु क्रमांक में कब होती है? जब हम अल्फा क्षय करते हैं। अल्फा क्षय में द्रव्यमान संख्या चार से कम होती है, परमाणु क्रमांक दो से कम होते हैं, तो दो की कमी हुई है। तो इतना हम समझ गए कि यहाँ पे अल्फा क्षय होगा। अल्फा क्षय में क्या होता है? ए माइनस फोर होता है, अर्थात माइनस फोर की कमी आती है द्रव्यमान संख्या में, और z कितना होता है? माइनस टू। इसके बाद में हम यहाँ लिख लेते हैं कि यहाँ पे अल्फा क्षय हुआ है। और अब हम लिखेंगे नेक्स्ट, और जो कि लास्ट भी है, z minus one B star, अर्थात ये एक्साइटेड स्टेट में है, ये होगा z minus one B A minus four. अब यहाँ पे ना तो द्रव्यमान संख्या चेंज हुई ना परमाणु क्रमांक चेंज हुए। अब हमने पहले पढ़ लिया है कि द्रव्यमान संख्या चेंज नहीं हो, परमाणु क्रमांक चेंज नहीं हो, तो कौन सा क्षय होता है? गामा क्षय। तो ये कौन सा क्षय होगा, हम लिख लेते हैं साइड में, यहाँ होगा गामा क्षय। गामा क्षय जिसमें क्या होता है, परमाणु क्रमांक नो चेंज और द्रव्यमान संख्या नो चेंज, अर्थात ना तो परमाणु क्रमांक चेंज हो रहा है ना ही द्रव्यमान संख्या चेंज हो रही है। तो ये कौन सा क्षय हो गया? ये हो गया गामा क्षय। तो करेक्ट ऑर्डर क्या होगा? पहले बीटा क्षय होगा, बीटा डीके होगा, फिर अल्फा डीके होगा और फिर गामा डीके होगा। तो ये हमारा कौन सा सीक्वेंस है? ऑप्शन नंबर डी में करेक्ट सीक्वेंस है जो कि है बीटा, अल्फा एंड गामा। तो राइट जो सीक्वेंस है वो हम लिख देते हैं। सबसे पहले होगा बीटा क्षय, फिर अल्फा क्षय और उसके बाद लास्ट में गामा क्षय, जो कि हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो है डी। उसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि है 48 कैडमियम 115 नाभिक दो लगातार बीटा क्षय करता है। अब एक बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है कि जब भी आपको बीटा माइनस क्षय दे तब आप क्या करेंगे, परमाणु क्रमांक बढ़ा देंगे एक से। जब बीटा प्लस क्षय दे तो परमाणु क्रमांक आप घटा देंगे, पर ओनली आपको बीटा क्षय ही दे रखा है तब आपको क्या समझना है, बीटा माइनस क्षय, अर्थात परमाणु क्रमांक बढ़ाना ही है आपको, राइट। तो यहाँ पे साइड में लिख लेते हैं कि बीटा माइनस क्षय दिया है तो जो z है उसको हम प्लस वन करेंगे, बीटा प्लस क्षय दिया है तो z को माइनस वन करेंगे। बट अगर हमें सिर्फ बीटा क्षय दिया है, क्षय दिया है तो हम बीटा माइनस क्षय करेंगे, जिसमें जिसमें z equal to plus one हो जाने वाला है। तो अब हम लिख लेते हैं इसका आंसर, जहां 48 कैडमियम 115 है, ये लगातार दो बीटा क्षय कर रहा है। बीटा क्षय अर्थात बीटा माइनस क्षय कर रहा है, और हम जानते हैं कि बीटा माइनस क्षय में परमाणु क्रमांक प्लस वन हो जाता है, और यहाँ दो बीटा क्षय हुए हैं तो परमाणु क्रमांक प्लस वन प्लस वन अर्थात प्लस टू हो जाएगा, 48 प्लस टू जो कि आने वाला है 50। अब हम इतना भी जानते हैं कि बीटा क्षय में परमाणु क्रमांक तो चेंज होगा, द्रव्यमान संख्या चेंज नहीं होगी, तो A equal to no change, तो A 115 था तो अभी भी 115 ही रहने वाला है, और हमें Z की वैल्यू क्या मिली है 50। यहाँ हमने क्या किया, प्लस टू किया क्योंकि दो बीटा क्षय हुए हैं, तो यहाँ हम लिख लेंगे 50। अब 50 आपको कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी और डी में। अब एक चीज इनमें डिफरेंट है जो कि है द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या चेंज है, और द्रव्यमान संख्या हम जानते हैं बीटा क्षय में सेम रहने वाली है, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। ऑप्शन डी करेक्ट है जो कि है 50 एस एन अर्थात टेन वन वन फाइव, ये ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद में हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ एक नाभिकीय अभिक्रिया है जहाँ Z X A Z plus one Y A में परिवर्तित हो रहा है, अर्थात द्रव्यमान संख्या परिवर्तित नहीं हो रही है पर परमाणु क्रमांक परिवर्तित हो रहा है, जो कि किस में होता है, बीटा क्षय में। और बीटा क्षय हम डायरेक्टली देख पा रहे हैं कि यहाँ बीटा क्षय हो रहा है। जो Z x A है वो किस में चेंज हो रहा है, Z plus one Y A में, तो A no change and Z plus one हो गया है, और ये किस में होता है, बीटा माइनस क्षय में। ओके, तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पे आप लोग ये गलती मत करिएगा कि यहाँ माइनस वन ई जीरो लिखा है। हम जानते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है वो ना ही परमाणु क्रमांक में भाग लेगा ना ही द्रव्यमान संख्या में भाग लेगा, तो आप ऐसे मत करिएगा कि जो Z है वो प्लस वन के रूप में है, इसमें आप माइनस वन कर देंगे इलेक्ट्रॉन का, नहीं, यहाँ माइनस वन क्या है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, ना कि इसका परमाणु क्रमांक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे कौन सा क्षय हुआ है, यहाँ पे हुआ है बीटा क्षय।
और वो भी बीटा माइनस क्षय हुआ है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ अल्फा बीटा एंड गामा सभी के लिए एनर्जी तो सेम है, अल्फा बीटा गामा की एनर्जी तो सेम है, बट उनकी भेदन क्षमता, जो उनकी पियर्सिंग एबिलिटी है, उसको हमें बढ़ते क्रम में लिखना है, अर्थात किसकी पियर्सिंग एबिलिटी सबसे कम है और किसकी सबसे ज़्यादा है। अब जो भेदन क्षमता होती है वो क्या है? भेदन क्षमता किसी भी, जैसे कि हम कोई कपड़ा ले रहे हैं तो उसे हम किसी नीडल से, किसी सुई से भेद सकते हैं आसानी से। सपोज ये मेरा हाथ है और इसमें हम इस पेन को, इस पेन को हम आर पार करना चाहते हैं, क्या ये होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पेन की जो पियर्सिंग एबिलिटी है, जो भेदन क्षमता है, वो कम है। बट इस पेन की जगह हम एक नीडल लेते हैं, एक सुई लेते हैं और उसे हम मेरे हाथ के आर पार करना चाहते हैं तो वो हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि जो नीडल है, जो सुई है, उसकी भेदन क्षमता अधिक है। तो भेदन क्षमता अधिक किसकी होगी? जो कि एरिया, जिसका एरिया कम होगा, ठीक है। और भेदन क्षमता हमें यहाँ किसकी देखनी है? हमें अल्फा बीटा एंड गामा, इनमें से सबसे अधिक भेदन क्षमता किसकी है वो हमें देखनी है। ये हम एक डायग्राम से समझेंगे, जहां हम पहले, पहले हम बना लेते हैं अल्फा। तो जो अल्फा कण है, अल्फा पार्टिकल्स है, वो फर्स्ट प्लेट तक जा पाएंगे। जो फर्स्ट प्लेट है यहां तक जा पाएंगे, इसको भेदने की कोशिश करेंगे बट नहीं भेद पाएंगे, अर्थात इसको पियर्सिंग नहीं कर पाएंगे। और जो सेकंड हम लिखेंगे बीटा पार्टिकल, जो बीटा पार्टिकल है वो पहली परत को तो भेद देंगे और सेकंड तक चले जाएंगे, अर्थात बीटा की भेदन क्षमता अल्फा से तो अधिक है। अल्फा से अधिक भेदन क्षमता किसकी है? बीटा की। इसके बाद में हम गामा के लिए लिखेंगे, तो गामा की जो भेदन क्षमता है, जो गामा रेस है, जो गामा रे है, इनकी भेदन क्षमता बीटा और अल्फा से अधिक होने वाली है, अर्थात ये पहली और दूसरी परत को भेद के तीसरी परत तक चले जाएंगे। अर्थात इनमें से सबसे अधिक भेदन क्षमता किसकी है? गामा की, उससे कम बीटा की और सबसे कम अल्फा की है। तो हम इसे एक ऑर्डर में लिख लेते हैं कि जो अल्फा की भेदन क्षमता है वो सबसे कम है, सबसे कम है, अर्थात पहले तो ये बीटा से कम है और बीटा से बड़ा क्या है? गामा। तो बढ़ते क्रम में कैसे लिखेंगे? सबसे कम अल्फा, उससे बड़ा बीटा एंड सबसे बड़ा गामा। तो हमारा करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा? अल्फा बीटा एंड गामा। और ये कौन सा ऑप्शन है? Alpha beta and gamma, option number B. चलिए इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि नीट में दो बार पूछा जा चुका है, तो आपको एकदम अच्छे से देखना है कि यहाँ हमें एक नाभिक दिया है एन एक्स एम दे रखा है। देखिए यहाँ पे हम इसको करेक्ट कर लेते हैं, एन एक्स एम हमें कोई नाभिक दे रखा है जिसके अंदर एक अल्फा कण मुक्त करता है। ये जो नाभिक है एक अल्फा कण मुक्त करेगा, अर्थात अल्फा क्षय इसमें होगा, और दो बीटा क्षय होने वाले हैं, दो बीटा कण मुक्त करता है, तो परिणामी नाभिक हमें देखना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम इसकी रिएक्शन लिख लेते हैं कि जो एन एक्स एम हमारे पास एक नाभिक है, पहले तो ये करता है अल्फा क्षय, अल्फा क्षय करेगा। तो अल्फा क्षय में क्या होता है, जो द्रव्यमान संख्या है वो चार से कम हो जाएगी, परमाणु क्रमांक दो से कम हो जाएगा। तो यहाँ n माइनस टू कर देते हैं क्योंकि दो से कम होगी परमाणु क्रमांक, और जो द्रव्यमान संख्या है m माइनस फोर चार से कम हो जाएगी, और यहाँ हम x को चेंज करके y लिख लेते हैं। अब यहाँ पे जो नाभिक है एक्स वाई, आपको आंसर में ये ध्यान नहीं देना कि z है, x है, y है, ये नहीं देखना। आपको क्या देखना है, परमाणु क्रमांक और द्रव्यमान संख्या, बस ये दो चीजों का आपको ध्यान रखना है। तो पहले तो इसने अल्फा क्षय किया, इसके बाद में दो बीटा माइनस किया इसने। हम जानते हैं कि जब एक बीटा माइनस होगा तो ए तो रहेगा सेम और z है वो प्लस वन हो जाता है, और जब दो बीटा माइनस कर रहे हैं तो जो z है वो प्लस टू हो जाएगा। ओके, तो यहाँ n माइनस टू था, n माइनस टू था, इसमें हम प्लस टू करेंगे, क्यों? क्योंकि बीटा माइनस क्षय में परमाणु क्रमांक प्लस एक हो जाता है और यहाँ दो बीटा माइनस क्षय है तो प्लस टू करेंगे। और यहाँ हम नाभिक x ही लिख लेते हैं और द्रव्यमान संख्या यहाँ सेम रहेगी। हम जानते हैं बीटा क्षय चाहे बीटा प्लस हो माइनस हो, द्रव्यमान संख्या ए सेम रहती है, तो ये हम लिख लेते हैं। इसके बाद में minus two plus two cancel हो जाएगा और लास्ट में हमें क्या प्राप्त होगा, N X M minus four. अब ये ऑप्शन आपको कहाँ मिल रहा है, N X M minus four, जो सी ऑप्शन है हमारा करेक्ट ऑप्शन है। सी ऑप्शन क्या है, N X M minus four, जो कि हमारा करेक्ट ऑप्शन है। आई होप आपको ये समझ आया होगा कि बीटा क्षय में तो द्रव्यमान संख्या चेंज नहीं हो रही, पर अल्फा क्षय में चार से कम होने वाली है। तो इस तरह से हमारा ये आंसर निकलेगा। इसके बाद में हम पढ़ेंगे रेडियो एक्टिविटी। रेडियो एक्टिविटी में हम अल्फा क्षय, बीटा क्षय, गामा क्षय और इलेक्ट्रॉन कैप्चर के बारे में पढ़ेंगे। अल्फा क्षय में हम जानते हैं कि एक अल्फा कण मुक्त होता है, अर्थात हीलियम का नाभिक मुक्त होगा, टू एच ई फोर मुक्त होगा, और बीटा क्षय में एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन मुक्त होता है। हमने स्टार्टिंग में देखा था, जब हमने ग्राफ बनाया था प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स के बीच, तब हमने बीटा प्लस क्षय में देखा था कि उसमें एक इलेक्ट्रॉन मुक्त होगा, बीटा माइनस क्षय में देखा था एक इलेक्ट्रॉन इमिट होगा, और बीटा प्लस क्षय में एक पॉजिट्रॉन मुक्त होगा, एक पॉजिट्रॉन इमिट होगा, ये हमने देखा था।
उसके बाद में गामा क्षय में हमने देखा कि फोटोन निकलेगा, एनर्जी का क्वांटा जो कि फोटोन होता है वो निकलेगा। अब इलेक्ट्रॉन कैप्चर क्या होता है? इलेक्ट्रॉन कैप्चर में हम जानते हैं कि नाभिक में प्रोटॉन न्यूट्रॉन होते हैं और जो प्रोटॉन है पॉजिटिव चार्ज है। इसके बाद जो नाभिक है उसके बाह्यतम कोशों में इलेक्ट्रॉन कक्षीय गति करते हैं, तो जो इलेक्ट्रॉन है उसे अट्रैक्ट करेगा प्रोटॉन, क्योंकि प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज है। तो जो पॉजिटिव है नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है और जो प्रोटॉन है वो इलेक्ट्रॉन को कैप्चर कर लेगा, जिससे ये दोनों मिलकर एक नया न्यूट्रॉन बनाएंगे और साथ में एक एंटी पार्टिकल, सॉरी एक एंटी पार्टिकल नहीं, एक पार्टिकल निकलेगा जो कि होगा न्यूट्रिनो, जो कि चार्जलेस एंड मासलेस होता है। तो यहाँ इसको एक बार हम रीड कर लेते हैं कि जो अल्फा क्षय है हीलियम नाभिक टू एच ई फोर मुक्त करता है, बीटा क्षय है इलेक्ट्रॉन एंड पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन का सिंबल ए प्लस होता है, हमने देखा था, मुक्त करता है। और इसके बाद में गामा क्षय फोटोन तथा अधिक ऊर्जा उत्सर्जित करता है। फोटोन्स के साथ अधिक ऊर्जा भी एमिट करेगा क्योंकि वो हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में आया है। ओके, इसके बाद में जो इलेक्ट्रॉन कैप्चर है, इसको हमने अभी समझा था कि नाभिक में प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन तो न्यूट्रल है और जो प्रोटॉन है पॉजिटिव चार्ज है और बाहर इलेक्ट्रॉन होगा, तो इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेगा कौन? इलेक्ट्रॉन को ये प्रोटॉन आकर्षित करेगा। तो यहाँ क्या रिएक्शन होगी, जो प्रोटॉन है वो इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेगा, जिससे हमें एक न्यूट्रॉन मिलेगा। अब आप इसको पार्टिकल और एंटी पार्टिकल के बेसिस पे समझिए। मैं आपको बता चुकी हूँ, जब हमने बीटा क्षय और अल्फा क्षय पढ़ा था तब हमने देखा था कि दोनों साइड हमें पार्टिकल्स इक्वल करने हैं। तो प्रोटॉन पार्टिकल है, इलेक्ट्रॉन पार्टिकल है, यहाँ दो पार्टिकल है, यहाँ न्यूट्रॉन एक ही पार्टिकल है। तो यहाँ हमें एक और पार्टिकल ऐड करना होगा जिससे दोनों साइड पार्टिकल्स इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ हम एक न्यूट्रिनो ऐड करते हैं, तो यहाँ वन प्लस वन अर्थात टू हमें मिलेगा। तो दोनों साइड दो दो पार्टिकल्स हो गए। इससे हमें पता चलता है कि इलेक्ट्रॉन कैप्चर में जो प्रोटॉन है वो इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करके और दोनों ऐड होके एक नया न्यूट्रॉन बनाते हैं, इसे ही हम इलेक्ट्रॉन कैप्चर बोलते हैं। इतना समझ आया। इसके बाद हम पढ़ेंगे law of radioactive decay. जो रेडियो एक्टिव क्षय का नियम है वो हम पढ़ने वाले हैं। इस नियम में क्या बताया गया है कि जो क्षय दर होती है, जो क्षय का मतलब क्या होता है, कम होना, और कम क्या हो रहा है यहाँ, न्यूक्लियॉन्स। जो टी समय लगेगा किसी अभिक्रिया में, टी समय बढ़ता रहेगा, जैसे टाइम बढ़ता रह रहा है, और जो क्षय दर है, क्षय दर कम होती जाएगी तो उसे हम नेगेटिव से दर्शाएंगे। न्यूक्लियॉन्स की संख्या कम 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 होती जाएगी जैसे जैसे हम टाइम बढ़ा रहे हैं, तो कुछ न्यूक्लियॉन्स घटते जा रहे हैं, घटते जा रहे हैं। तो आपको एक लाइन अच्छे से याद रखनी है कि जो क्षय दर है वो न्यूक्लियॉन्स की संख्या के समानुपाती होगी और क्षय दर को हम माइनस साइन से लिखेंगे क्योंकि क्षय का मतलब ही कमी होता है और इसे हम माइनस से रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि जो न्यूक्लियॉन्स है वो टाइम के साथ कम होते जाएंगे पर कुछ शेष रह जाएंगे। ऐसा नहीं है कि पूरे एकदम खत्म होंगे, कम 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 होते जाएंगे और फिर कुछ शेष बच जाएंगे। तो यही हमें पढ़ना है लॉ ऑफ रेडियो एक्टिव डिके में। चलिए हम इसकी रीड कर, रीडिंग कर लेते हैं कि रेट ऑफ डीके, जो रेट है डीके की अर्थात क्षय की जो दर है, is proportional to the number of active present nucleons, जो समानुपाती है नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियॉन्स, जो उपस्थित एक्टिव न्यूक्लियॉन्स है, जो सक्रिय न्यूक्लियॉन्स है उनके प्रोपोर्शनल होती है, उनके समानुपाती होती है। तो क्षय दर उपस्थित सक्रिय न्यूक्लियॉन्स के बराबर होती है। इसके बाद में मैंने आपको बताया था कि जो क्षय दर है, क्षय दर minus D N upon D T से हम रिप्रेजेंट करेंगे क्योंकि टी में परिवर्तन हो रहा है। अगर हम टी बढ़ा रहे हैं, जैसे जैसे हम टी में परिवर्तन कर रहे हैं, अगर हम टी को बढ़ा रहे हैं तो वैसे वैसे ही नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स वो कम होते जा रहे हैं, तो उसे हम माइनस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ये समानुपाती होगा एन के। एन क्या है? नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियॉन्स। ठीक है, इतना क्लियर हुआ। इसके बाद में हम यहाँ देख पा रहे हैं कि जो D N upon D T है वो प्रोपोर्शनल है एन के। इसके बाद में जब ये प्रोपोर्शनल का हम साइन हटाते हैं, जब समानुपाती का साइन हम हटाते हैं तो हमें एक स्थिरांक मिलता है। यहाँ वो स्थिरांक है लैम्डा। लैम्डा क्या है? क्षय नियतांक है। क्षय का जो नियतांक है वो है लैम्डा। इसके बाद में इंटीग्रेशन से हमें ये वैल्यू मिलेगी, समाकलन के बाद हमें ये वैल्यू मिलेगी। हम ये समाकलन करके देख लेते हैं कैसे होगा। समाकलन करने के लिए हम n को इस साइड भेजेंगे और dt को इस साइड राइट हैंड साइड लेके आने वाले हैं हम। तो हम लिख लेते हैं कि dn upon n equal to minus lambda और इंटीग्रेशन dt। इंटीग्रेशन करेंगे, हम जानते हैं वन अपॉन एन का इंटीग्रेशन लॉग एन होता है, तो यहाँ log n, log n t लिख लेते हैं क्योंकि टी समय पश्चात जितने न्यूक्लियॉन्स होंगे वो हमें देखने हैं, तो एन टी रख लेते हैं equal to minus lambda and D T का क्या होगा, समाकलन टी। इसके बाद में लॉग को हम एंटी लॉग में भेज देंगे जो होगा ई पे पावर माइनस लैम्डा टी। यहाँ पे एक स्थिरांक भी आता है, समाकलन स्थिरांक या समाकलन नियतांक। अब इसे प्लस सी लिख लेंगे।
इसके बाद में हम जब ई पे पावर माइनस लैम्डा टी और ई पे पावर सी को अलग करेंगे तब हम देखेंगे जो ई पे पावर सी है वो एक कांस्टेंट है, वो एक कांस्टेंट है, कांस्टेंट जिसको हम एन नॉट से लिख लेते हैं। जो ई सी है वो एन नॉट है, एक नया स्थिरांक है। उसके बाद में हम लिख लेते हैं एन टी इक्वल टू ई पे power minus lambda T N naught. ये वैल्यू हमें मिली after integration N T equal to N naught E पे पावर माइनस लैम्डा टी। इतना क्लियर हुआ? यहाँ एन टी क्या है? टी समय पश्चात शेष बचे न्यूक्लियॉन्स की संख्या। ओके, टी क्या है यहाँ? टाइम है। लैम्डा क्या है? क्षय स्थिरांक है। और एन नॉट क्या है? अभी हमें कांस्टेंट मिला है। और वैसे एन नॉट क्या है? जो इनिशियल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स था, जो प्रारंभिक टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है वो एन नॉट है यहाँ पे। इसके बाद में हम ग्राफ देखेंगे टी और एन टी के बीच, अर्थात इसको लेके हम एक ग्राफ बनाने वाले हैं। तो जैसे जैसे हम टी बढ़ाएंगे, जैसे जैसे हम टाइम बढ़ाते हैं तो जो नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है वो कम होते जाएंगे, क्षय होता जाएगा ना, क्षय का मतलब ही कमी होता है, तो एन की वैल्यू कम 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 होती जाएगी, अर्थात जो ग्राफ है वो हमें डिक्रीजिंग मिलेगा, ग्राफ हमें कम होता हुआ मिलेगा इस प्रकार से, राइट। इसके बाद में ये तो मैं आपको बता चुकी हूँ एन टी क्या है, टी समय बाद न्यूक्लियॉन्स, टी टाइम है, एन नॉट इनिशियल प्रारंभिक न्यूक्लियॉन्स की जो संख्या है वो होगी यहाँ पे। इसके बाद में हम decayed number of nucleons, decayed number of nucleons अर्थात कितने न्यूक्लियॉन्स क्षय हो गए वो हम ज्ञात करेंगे। तो कितने न्यूक्लियॉन्स क्षय हो गए उसको ज्ञात करने के लिए हम N naught minus N T करेंगे। जितने इनिशियल थे, जितने प्रारंभ में न्यूक्लियॉन्स थे, उन्हें हम टी समय पश्चात न्यूक्लियॉन्स से जब घटा देंगे तब हमें जितने क्षय हो गए न्यूक्लियॉन्स वो प्राप्त हो जाएंगे। N naught minus N T करेंगे तब हमें क्या, क्या मिलेगा, डिकेड न्यूक्लियॉन्स की संख्या हमें मिलेगी। तो N naught minus N T, इससे हमें क्या मिलेगा, decayed number of nucleons, right. इसके बाद में N naught minus N T, अब एन टी की वैल्यू क्या थी, टी समय पश्चात न्यूक्लियॉन्स की वैल्यू क्या थी, एन नॉट ई पे पावर माइनस लैम्डा टी, तो वो वैल्यू हमने यहाँ रख दी, यहाँ से एन नॉट कॉमन लिया तो वन माइनस ई पे पावर माइनस लैम्डा टी, अर्थात एक्सपोनेंशियल रूप से ये बढ़ेगा या कम होगा। और यहाँ, यहाँ एन नॉट क्या है, इनिशियल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स, वो तो हम पहले ही लिख चुके हैं। अब हम जितने क्षय हो गए वो न्यूक्लियॉन्स वाई एक्सिस पर रख के और जो टाइम है एक्स एक्सिस पे रख के हम जब एक ग्राफ बनाएंगे तो हमें ग्राफ कुछ इस तरह मिलेगा। अर्थात जैसे जैसे हम टाइम बढ़ाएंगे वैसे वैसे ही क्षय होने वाले न्यूक्लियॉन्स की संख्या भी बढ़ती जाएगी।
अब ये क्यों हो रहा है? क्योंकि जैसे जैसे हम टाइम बढ़ाते हैं वैसे वैसे जो टी समय पश्चात न्यूक्लियॉन बचते हैं वो कम होते जाते हैं और जो क्षय होने वाले न्यूक्लियॉन्स है वो बढ़ते जाएंगे। क्षय का मान बढ़ेगा, टाइम बढ़ने के साथ साथ क्षय का मान भी बढ़ेगा। तो यहाँ ये ग्राफ डिक्रीजिंग नहीं है, ये ग्राफ इंक्रीजिंग है, ये ग्राफ बढ़ता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। अर्थात टी समय बढ़ने के बाद जो क्षय होने वाले न्यूक्लियॉन्स है वो भी बढ़ते जाएंगे। अब हम एक सारणी से देखेंगे कि जो टाइम है, टाइम को हम पहले ज़ीरो रखेंगे, फिर टी हाफ रखेंगे, फिर टू टी हाफ रखेंगे, फिर थ्री टी हाफ। यहाँ टी हाफ क्या है? अर्ध आयु है, राइट। अब हम देखेंगे टी समय पर शेष बचे न्यूक्लियॉन्स एन टी, ये हमने देख लिया था पहले। तो टी समय पर कितने, टी समय पश्चात वाले हमें नहीं देखने, यहाँ पे हम इनिशियल देखेंगे, बट यहाँ टी समय पर पूछा है तो पहले हम एन नॉट रखेंगे, उसके बाद में एन नॉट अपॉन टू, जब हम हाफ कर देंगे तो एन नॉट अपॉन टू आ जाएगा। जब हम इसका दुगना करेंगे तो इसका, इसके आधे में डबल हो जाएगा, अर्थात एन नॉट अपॉन फोर, इसके बाद एन नॉट अपॉन एट, उसके बाद एन नॉट अपॉन सिक्सटीन, ऐसे ऐसे कम होते जाएंगे। इनका जो हर है वो दुगना होता जाएगा, अर्थात हर में कमी आती जाएगी। इसके बाद क्षय हुए जो nucleons N naught minus N T है, पहले टी इक्वल टू ज़ीरो रखेंगे तब तो इसकी वैल्यू भी ज़ीरो होगी, क्योंकि टी इक्वल टू ज़ीरो है तो अभी तक तो क्षय स्टार्ट ही नहीं हुआ, इस वजह से यहाँ इसकी वैल्यू तो ज़ीरो रहेगी। टी हाफ के बाद एन नॉट अपॉन टू, इसके बाद में three N naught upon four, इसके बाद में seven N naught upon eight. आपको ये याद कैसे रखना है, इसके पीछे वाले में जब फोर था तो यहाँ हम फोर से एक कम थ्री लिखेंगे और अपॉन में सेम टू सेम रखने वाले हैं और एन नॉट भी सेम रहेगा। यहाँ एट था तो एट का हमने सेवन लिख दिया, seven N naught upon eight. तो याद रखने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं, जो हर में संख्या थी उसे एक कम करके ऊपर लिख देंगे और बाकी सेम टू सेम हमें लिख देना है। इसके बाद में जितने भी रिमेनिंग है अर्थात जितने भी शेष बच जाते हैं टी समय बाद न्यूक्लियॉन्स, उन्हें हम डिकेड नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स से डिवाइड करेंगे। तो जो रेशियो मिलेगा, पहले टी इक्वल टू ज़ीरो पे कोई रेशियो नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे जो क्षय है वो स्टार्ट ही नहीं हुआ एक बार। तो टी हाफ पे हमें एक अनुपात एक मिलेगा, अर्थात इन दोनों का हमें अनुपात देखना है, ये दोनों सेम है, सेम होता है तब एक अनुपात एक, यहाँ एक अनुपात तीन, क्योंकि इसके आगे आप देख पा रहे हैं एक है और ये तीन है तो एक अनुपात तीन। इसके बाद में यहाँ आप देख पा रहे हैं यहाँ एक है और यहाँ सात है तो एक अनुपात सात। क्या था रिमेनिंग अपॉन डिकेड जब हमने देखा। इसके बाद हम N naught upon N T करेंगे। एन नॉट क्या है, जो इनिशियल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है, एन टी क्या है, टी समय पश्चात शेष बचे न्यूक्लियॉन्स है। तो इनका जब हम इनका जब हम रेशियो देखेंगे, ये रेशियो भी आप याद रख सकते हैं। पहले जो अपॉन में टू है, टू फोर एट है, वो आप यहाँ पे लिख लिए टू फोर एट। ये सारणी याद रखने की ट्रिक है कि जो नीचे हर में जितने भी आपको नंबर्स दे रखे हैं वो पहले लिख लीजिए टू फोर एंड एट। उसके बाद में अनुपात एक एक एक, यहाँ भी अनुपात एक है, यहाँ भी एक है, यहाँ भी एक है, जो रिमेनिंग थे। इसके बाद में N naught upon N naught minus N T. N naught क्या है, जो इनिशियल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है, और N naught minus N T क्या है, जो डिकेड नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है, वो यहाँ पे हम लिख रहे हैं। तो इसको भी याद आप रख सकते हैं। पहले ये सेम टू सेम लिख लीजिए टू फोर एट, इसके बाद में यहाँ पे वन थ्री सेवन था तो वन थ्री सेवन भी सेम लिख लीजिए। इस तरह से हमें ये सारणी याद करनी है। सारणी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चंस आने वाले हैं। इसके बाद में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे, हाफ लाइफ। हाफ लाइफ या अर्ध आयु क्या होती है? तो अर्ध आयु वो टाइम होता है जिसके पश्चात प्रारंभ में जितने भी नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स थे उसके आधे नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स रह जाते हैं। अर्थात पहले जितने भी न्यूक्लियॉन्स थे, टोटल जितने भी न्यूक्लियॉन्स थे उसके आधे रह जाएंगे। किसके पश्चात? हाफ लाइफ या अर्ध आयु के पश्चात। तो इसका हम डेफिनेशन देखेंगे, वह समय जिसके पश्चात बचे हुए नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स इनिशियल या प्रारंभिक नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स के आधे रह जाते हैं, उसी को हम हाफ लाइफ या अर्ध आयु बोलते हैं। इसे हम इस फॉर्मूला से देख सकते हैं कि शेष बचे न्यूक्लियॉन्स की संख्या प्रारंभिक नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स की आधी रह जाती है। किसके पश्चात? हाफ लाइफ के पश्चात। तो इससे हम क्या देख सकते हैं कि ये जितने टाइम में होगा, अर्थात जितने टाइम में प्रारंभ में जितने नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स थे उसके आधे बच जाएंगे, वही टाइम, वही टाइम हाफ लाइफ या अर्ध आयु कहलाएगा। अब जो अर्ध आयु है वो क्षय हुए कणों की संख्या को परिभाषित नहीं करता, अर्थात जो हाफ लाइफ है वो डिकेड पार्टिकल्स को डिफाइन नहीं करता, ये नहीं बताता कि कितने पार्टिकल्स डिके हुए हैं, बट ये ज़रूर बताएगा कि कितने पार्टिकल्स हमारे पास शेष बच गए। अर्थात टी समय बाद हमें एंटी जो पार्टिकल्स मिलते हैं उसको ये परिभाषित करेगा कौन, जो हाफ टाइम है वो, हाफ लाइफ है वो। उसके बाद में हम एक न्यूमेरिकल करेंगे जो कि 2018 नीट में पूछा गया है कि एक रेडियो एक्टिव पदार्थ के लिए अर्ध आयु 10 मिनट है, तो जो टी हाफ है वो हमें 10 मिनट दे रखा है, और यदि प्रारंभ में 600 नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है, जो एन नॉट की वैल्यू है वो 600 हमें दे रखी है, तो 450 न्यूक्लियाई के विघटन में, विघटन अर्थात कमी, तो 600 में से हम 450 सब्सट्रैक्ट कर देंगे, घटा देंगे। उसके बाद विघटन में कितना समय लगा, तो कितना समय लग रहा है वो हमें ज्ञात करना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले जो दिया गया है वो लिख देते हैं। जो टी हाफ है वो हमें दे रखा है टेन मिनट्स। टी हाफ क्या है यहाँ पे, अर्ध आयु है। अर्ध आयु किसके लिए? जो रेडियो एक्टिव पदार्थ हमें दिया गया है उसके लिए। पहले हमने टी हाफ लिख लिया, उसके बाद में प्रारंभ में प्रारंभ में नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कितने हैं? 600। उसके बाद हमें कम कितने करने हैं? यहाँ 600 से 400 कम करने हैं, तब हमें क्या वैल्यू मिलेगी? हमें वैल्यू मिलेगी 150, 150। अर्थात हमें 600 से 150 तक आना है। क्या करना है हमें? 600 से 150 तक आना है। अब हम हाफ लाइफ का फॉर्मूला यहाँ अप्लाई करेंगे, हाफ कर देंगे। 600 का हाफ क्या होगा? 300। 300 का हाफ क्या होगा? 150। तो 150 हमें मिल जाएगा। कितनी हाफ लाइफ बाद? टू हाफ लाइफ बाद, दो हाफ लाइफ बाद। तो यहाँ 600 का आधा क्या होता है? 300। यहाँ हमने आधा किया ना, तो हाफ लिख लेते हैं। इसके बाद में 300 का आधा क्या होता है? 150। यहाँ भी हमने हाफ किया। अब value, value of one half life, एक अर्धायु की वैल्यू क्या थी? 10 मिनट। तो यहाँ पे कितनी हाफ लाइफ है? 1 एंड 2, दो हाफ लाइफ है ना। तो हम क्या करेंगे, जो 10 है उसे 2 से इंटू कर देंगे तो आ जाएगा 20। तो ये हमारी हाफ लाइफ है। तो इतने टाइम में, इतने टाइम में 600 में से 450 कम होके 150 पार्टिकल शेष बच जाएंगे। तो हाफ लाइफ कितनी मिली हमें? 20 मिनट्स। 20 मिनट्स, यहाँ हम मिनट्स भी लिख लेते हैं क्योंकि हमें आंसर मिनट्स में चाहिए। तो 20 मिनट्स हमें आंसर मिल गया। और 20 मिनट्स कहाँ है? ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि एक रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्धायु 30 मिनट है। यहाँ हमें टी हाफ कितना दे रखा है? 30 मिनट्स। उसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की 40% क्षय, हम इसे टोटल 100% मान लेते हैं। 100 में से अगर 40 को हम घटाएंगे तो कितना मिलेगा हमें? 60 मिलने वाला है। और 85% क्षय के बीच लगने वाला समय, अब 100 में से जब हम 85 को सब्सट्रैक्ट करेंगे हमें 15 मिलेगा। तो हमें यहाँ क्या करना है कि जो 16 है, 16 में से हमें 15 तक आना है। तो इसका हम आंसर लिखते हैं। टाइम कितना लगेगा यहाँ, पहले हम टी हाफ लिख देते हैं। हमें टी हाफ कितना दिया है? टी हाफ हमें दिया है 30 मिनट्स। अब यहाँ पे सबसे पहले हम लिखते हैं कि 100 में से जो 40% बचा है, अर्थात 100 में से हम 40 को सब्सट्रैक्ट कर देंगे, 100 में से हम 40 को घटा देंगे तो हम, हमारे पास बचेगा 60। इसके बाद में सेकंड क्या है? 85। तो 100 में से हम 85 को सब्सट्रैक्ट करेंगे, कितना बचेगा? 15। अब हमें यहाँ क्या करना है, 60 में से हमें 15 बनाना है, तो हमें कितनी हाफ लाइफ चाहिए होगी? अब जो 60 है, जो 60 है, उसका आधा कितना होता है? 30, 30 का आधा कितना होता है? 15। अर्थात हमें दो हाफ लाइफ चाहिए होंगी। एक हाफ लाइफ की वैल्यू 30 है, दो हाफ लाइफ की 60 होगी, तो 60 इसका आंसर आने वाला है। तो यहाँ पे पहले हम इसको हाफ करते हैं। 60 का हाफ कितना होता है? 30। 60 का आधा 30 ही तो होता है, और 30 का आधा क्या होता है? 15। तो यहाँ कितनी हाफ लाइफ हमें लगी? एक और दो, दो हाफ लाइफ लगी। अब value of, value of one, ऐसे लिख लेते हैं, वन हाफ लाइफ, एक अर्धायु की वैल्यू कितनी थी? 30 मिनट। तो टू हाफ लाइफ की वैल्यू क्या होगी? टू हाफ लाइफ की क्या होगी? टू इंटू थर्टी कितना होगा? 60 मिनट्स, 60 मिनट, और जो कि हमारा करेक्ट आंसर है। तो टी हाफ क्या मिलेगा हमें? वन बाई टू हमें मिलेगा 60। 60 कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की, जो NEET 2014 में आ रखा है कि एक रेडियो आइसोटोप, पहले हम समझते हैं रेडियो आइसोटोप या फिर विकिरण समस्थानिक क्या होता है। तो विकिरण समस्थानिक ऐसे रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं, रेडियो एक्टिव समस्थानिक होते हैं जिनकी ऊर्जा बहुत अधिक होती है, जिनकी ऊर्जा अतिरिक्त होती है, और यही ऊर्जा अधिक होने के कारण ये अस्थायी होते हैं। अब हम जानते हैं कि नेचर में किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती, किसी भी चीज़, जो चीज़ ज़्यादा है वो अच्छी नहीं होती। अब इसकी जो ऊर्जा बहुत अधिक है इस वजह से अस्थायी है, तो इसके अस्थायित्व का कारण क्या है? अधिक ऊर्जा। तो जो रेडियो आइसोटोप होते हैं, हम साइड में पहले रेडियो आइसोटोप के बारे में लिखते हैं। रेडियो आइसोटोप क्या होते हैं? रेडियो आइसोटोप, और हिंदी में भी हमने ऊपर लिख रखा है, नीचे लिखने की जरूरत नहीं है। विकिरण, विकिरण समस्थानिक। और ये क्या होते हैं? अतिरिक्त ऊर्जा के, अतिरिक्त ऊर्जा के कारण अस्थायी या अनस्टेबल होते हैं। तो ये आपको समझ आ गया होगा कि रेडियो आइसोटोप या विकिरण समस्थानिक क्या होते हैं। अधिक एनर्जी के कारण ये अस्थायी होने वाले रेडियो आइसोटोप या विकिरण समस्थानिक होते हैं।
और जो कि X है, हमारा रेडियो आइसोटोप क्या है, X है, जिनकी अर्ध आयु 1.4 point four into ten to the power nine years है। जो रेडियो आइसोटोप X है उसकी अर्ध आयु हमें दे रखी है 1.4 point four into ten to the power nine years में दे रखी है। अब आपको ऐसा नहीं करना कि ईयर्स में दे रखी तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन होगा, नहीं, एकदम ईजी सिंपल क्वेश्चन है, आपको एक बार में समझ आ जाएगा कि यहाँ जो X और Y में क्षय होता है, जो X है वो Y में क्षय हो जाता है, मतलब जो X नाभिक था वो क्षय होकर Y नाभिक बन गया है तथा Y है वो स्थायी है। X क्या था, अस्थायी था, क्योंकि उसमें अतिरिक्त ऊर्जा थी, बहुत अधिक ऊर्जा थी, क्योंकि वो रेडियो आइसोटोप था और वो Y में परिवर्तित हुआ तो Y यहाँ स्थायी है, Y स्थायी या स्टेबल है। एक गुफा की चट्टान के नमूने में X तथा Y एक अनुपात सात में है। कोई केव है, उसके चट्टान में हम जब देखेंगे तो उसमें एक अनुपात सात में X और Y है, X इक्वल टू वन है, Y equal to seven है, एक अनुपात सात में है। जो X है वो क्या था, जो रिमेनिंग था, जो रिमेनिंग नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है वो X है और Y जो है वो डिकेड है। तो हमने यहाँ देखा था कि N naught upon N naught minus N T, sorry, जो X है वो क्या होगा, जितने क्षय हो गए वो है, जो क्षय होने वाला X का ही तो क्षय होगा और Y क्षय होने के बाद बनेगा, जितने डिकेड हो गए उसके बाद बनेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लिख लेते हैं, अभी जैसा कि हमने सारणी में देखा था, सारणी में हमने क्या देखा कि एक अनुपात सात कब आता है, जब थ्री हाफ लाइफ हो जाती है। अगर आपको नहीं याद, एक बार हम फिर से वो सारणी देख लेते हैं। यहाँ थर्ड हाफ लाइफ में हमने देखा कि एक अनुपात सात आता है जब हम एन टी और N naught minus N T करते हैं। एन टी क्या है, जो टी समय पश्चात जितने न्यूक्लियॉन्स बचे हैं वो, और N naught minus N T क्या है, जितने डिकेड हो गए, तो रिमेनिंग अपॉन डिकेड करेंगे तब हमें एक अनुपात सात कब मिलेगा, जब थर्ड हाफ लाइफ होगी। थर्ड हाफ लाइफ के बाद तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारी हाफ लाइफ है 1.4 point four into ten to the power nine है, इसे हम थ्री हाफ लाइफ तक ले जाएंगे। थ्री हाफ लाइफ तक ले जाने के लिए हम इंटू थ्री करेंगे, तो यहाँ 1.4, 1.4 इंटू, अच्छे से लिखते हैं इसको, 1.4 into ten to the power nine, ये क्या था, टी वन बाई टू था, टी हाफ था, जो क्या है, अर्ध आयु है, किसके लिए, एक्स के लिए। इसके बाद में हम एक अनुपात सात देखते हैं जब थर्ड, थर्ड हाफ लाइफ होती है, अर्थात तीसरी अर्धायु के बाद ही हमें एक अनुपात सात मिलता है। एक अनुपात सात का जो रेशियो है हमें थर्ड हाफ लाइफ के बाद ही मिलता है। तो हम क्या करेंगे, one point four into ten to the power nine को हम इंटू करेंगे थ्री से, तब हमें क्या मिलेगा, four point two into ten to the power nine. और ईयर्स में था क्वेश्चन, ये ईयर में था, वाई में था, तो ये भी हमें ईयर्स में मिल जाएगा। तो जो थर्ड टी हाफ है, जो तीसरी अर्ध आयु है, वो हमें क्या मिली है, four point two into ten to the power nine years. ये वैल्यू हमें मिल गई, जो कि कौन से ऑप्शन में थी, पे जो लास्ट ऑप्शन है ये होगा फोर पॉइंट टू, लास्ट ऑप्शन होगा four point two into ten to the power nine. तो ऑप्शन नंबर डी है, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। क्या होगा थर्ड हाफ लाइफ के बाद, four point two into ten to the power nine years. तो चलिए आज की क्लास यहीं कंप्लीट होती है एंड आई होप आपको आज की क्लास बहुत अच्छी लगी होगी, समझ आया होगा। अगर आपको आज की क्लास समझ में आई तो आप अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करिए, जो भी नीट प्रिपरेशन करें उन सभी को शेयर करिए और लाइक करिएगा, कमेंट एंड शेयर करना भी नहीं भूलना है। और आप RNM Academy ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, जिसके अंदर आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी और जो आरएनएम ग्रुप है Telegram पे उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। एंड लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much.